इंडिया और कुछ और देशों में, खासकर उन देशों की महिलाओं का सोने या सोने के आभूषण के साथ एक विशेष मोह होता है। और इस मोह को हम इस रूप में देख सकते हैं कि हिंदुस्तान में 2022 में करीब 774 टन सोने की खपत हुई, जो कि 2021 की तुलना में ये तीन परसेंट के आसपास कम थी। 2021 में ये फिगर करीब सात सौ अंठानवे टन के आसपास की थी। अब सोचें कि एक साल में एक देश में करीब 800 टन सोना का खपत होता है, तो क्या यहाँ के पब्लिक्स को कितना मोह है सोने के साथ। अब यदि महिलाओं से बात करें इस संबंध में कि आपको सोने के साथ इतना मोह क्यों है, तो उनका एक कॉमन रिप्लाई आता है, ये इमरजेंसी फंड है, इमरजेंसी में काम देगा। जब भी इमरजेंसी फंड की बातें, इमरजेंसी की बातें होती हैं, इसका मतलब इमरजेंसी में उस सोने को हम बाजार में फिर वापस बेच देंगे और उस पैसे से अपना कुछ यूज करेंगे इमरजेंसी में। ये सोने के बाजार में खरीदने और बाजार में बेचने, यानी फिजिकल गोल्ड को खरीदना, फिजिकल गोल्ड को बेचना बाजार में, इस बीच में कई प्रश्न हमारे सामने आते हैं। सबसे पहला प्रश्न कि इन्वेस्टर, कुछ इन्वेस्टमेंट एडवाइजर ये दलील देते हैं कि सोने में इन्वेस्टमेंट बेहतर ऑप्शन नहीं है। कुछ इन्वेस्टमेंट एडवाइजर ये दलील देते हैं, ये समझाते हैं कि सोने में इन्वेस्टमेंट बेटर ऑप्शन है। दूसरा, जब बाजार में फिजिकल गोल्ड खरीदने जाते हैं, या तो ज्वेलरी के फॉर्म में, ऑर्नामेंट्स के फॉर्म में या किसी और फॉर्म में, तो जो फ्लोटिंग रेट उस डेट का होता है उसके हिसाब से वो हमें सेल करते हैं। और जब हम बेचने जाते हैं, जब इमरजेंसी में जब उसको बेचने जाते हैं, तो वो फ्लोटिंग रेट में डिस्काउंट के बाद उसमें भी मेकिंग चार्ज का डिस्काउंट करते, उस समय हमें समझ में आता है कि क्या ये सही में सोने में इन्वेस्टमेंट करना बेहतर था, because जब हमने खरीदा था तो उन्होंने अप्लीकेबल रेट पे बेचा था दुकान शॉपकीपर ने, और जब मैं बेचने गया उसे तो उसमें जो अप्लीकेबल रेट थे उसमें डिस्काउंट किया और उसके बाद मेकिंग चार्ज में माइनस किया, तो मालूम हुआ कि इसका जो एप्रिसिएशन है इट्स क्वाइट लेस। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने नवंबर 2015 में इंडियन सिटीजन्स को एक ऑप्शन दिया, instead of buying physical gold you can purchase paper gold. Bharat सरकार के साथ आप पेपर गोल्ड खरीदें और जो खरीदेंगे वो स्टैंडर्ड रेट होगा, जब आप बेचेंगे उसको वो भी स्टैंडर्ड रेट होगा। और, और इस स्कीम का नाम दिया उन्होंने सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम। और आज हम चर्चा करेंगे इसी सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम की, इसके कुछ विशेषताओं के बारे में, और दूसरी चर्चा करेंगे कि फाइनेंशियल ईयर 2017-18 में सीरीज टू जो SGB इशू हुए थे उसका Premature redemption का डेट आज आज यानी 15 अप्रैल 2023 को है और आज का रेट उन्होंने क्या लगाया है रिडम्पशन का और किस रेट में उन्होंने इशू किया था, इन दोनों की तुलना हम करेंगे और देखेंगे कि क्या यदि हम 2017-18 में सीरीज टू में SGB में इन्वेस्ट करते और आज प्री Premature रिडम्पशन हम लेते हैं तो क्या हमें रिटर्न मिलता और ये रिटर्न अन इन्वेस्टमेंट की तुलना में क्या बेहतर होती या बेहतर नहीं होती।
यदि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और यदि आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं इसको सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। Astound TaxFin में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है।
जैसा कि हमने पहले चर्चा की है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2015 में सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम का पहला सीरीज लॉन्च किया और ये एक अल्टरनेटिव था to buy to buying physical gold. Physical gold खरीदने के एक अल्टरनेटिव दिया कि आप paper gold through this scheme खरीदें और ये reserve bank of India issue करता है on behalf of government of India. और इसमें जब आप परचेस करेंगे from the date of issue आपको 2.5% ऑन फेस वैल्यू आपको इंटरेस्ट देगा, वो इंटरेस्ट हाफ ईयरली पेबल होगा। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जो भी फेस वैल्यू होगा मीन्स इशू प्राइस जो होगा उस पर 2.5% हाफ ईयरली पेबल इंटरेस्ट होगा जो आपके अकाउंट में एवरी सिक्स मंथ्स वो क्रेडिट हो जाएंगे। इसकी चर्चा हम एग्जाम्पल देके आगे करेंगे कि वो कैसे क्रेडिट होता है। और आप इसमें कम से कम एक ग्राम, एक ग्राम इज द यूनिट, कम से कम एक ग्राम खरीद सकते हैं आप। और मैक्सिमम आपको फोर के जी एक फाइनेंशियल ईयर में यदि आप इंडिविजुअल या एच यू एफ हैं तो खरीद सकते हैं। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, एक ग्राम से कम नहीं खरीदा जा सकता है और मैक्सिमम इंडिविजुअल या एच यू एफ हैं तो एक फाइनेंशियल ईयर में आप मैक्सिमम चार के जी से फालतू नहीं खरीद सकते। लेकिन यदि आप ट्रस्ट या कुछ अदर एंटिटीज हैं तो ये मैक्सिमम लिमिट जो है ये बीस के जी है। Lock in period eight years, ये लॉक इन पीरियड एट ईयर्स से सुन के घबराएं नहीं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने आज पैसे आपने पेपर गोल्ड खरीदा और आठ साल के लिए पैसे बुक हुए। कुछ और प्रोविजंस हैं इसमें कि इन केस ऑफ नीड आप उसके पहले भी पैसे आप ले सकते हैं। जैसे Premature redemption है, ये रिडम्पशन है five years from the date of issue. जिस डेट को इशू होगा उसके पाँच साल कंप्लीट होने के बाद और उसके बाद जो नेक्स्ट इंटरेस्ट पेमेंट डेट होगा उस डेट को आपको Premature redemption आप ले सकते हैं। इसका सीधा मतलब कि डेट ऑफ इशू से साढ़े पाँच साल के बाद जिस दिन पूरे होंगे उस दिन रिडेम्पशन आप कर सकते हैं, करवा सकते हैं। और यदि उसके पहले भी पैसे चाहिए, इसकी ट्रेडिंग होती है, जो ट्रेडिंग की इशू डेट के विद इन फोर्टनाइट स्टार्ट हो जाती है and you can go and खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं। ऑफ कोर्स ट्रेडिंग में थोड़ा रेट कम मिलते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है कि लॉक इन पीरियड एट ईयर्स है, इसका मतलब पैसे आपके आठ साल के लिए ब्लॉक हो गए, ऐसी बात नहीं है। इसकी कॉस्ट सबसे इंपॉर्टेंट इशू जो है इसमें, इसकी कॉस्ट कैसे लगती है। जैसे मैंने पहले चर्चा की है कि यदि फिजिकल गोल्ड खरीदने जाते हैं तो जब खरीदने जाते हैं आप तो आपको फ्लोटिंग रेट जो उस दिन का रेट है, अप्लीकेबल रेट उस पर मिलता है, लेकिन जब बेचने जाते हैं उसको आप, तो उस रेट जो उस बेचने वाले सेलिंग डेट का जो भी रेट होगा उसमें से वो डिस्काउंट करते प्रैक्टिकली और फिर मेकिंग चार्ज कम करते, और ये समझ में आता है कि हमने जितना में खरीदा था उससे थोड़ा ही में करके हमें ये मिला, मतलब उसमें रिटर्न जो है ऑलमोस्ट दो तीन चार परसेंट के आसपास रह जाते हैं। लेकिन यदि आप पेपर गोल्ड यानी सोवरेन गोल्ड बॉन्ड खरीदेंगे तो यदि इसकी रेट होगी, चाहे वो इशू डेट इशू प्राइस हो या रिडम्पशन प्राइस हो, उसका एक बेसिस है, वो बेसिस है it is simple average of the closing price of the last three business day नौ सौ निन्यानवे प्यूरिटी के हिसाब से जो है reported by the Indian Bullion and Jewellers Association Limited. इसका मतलब Indian Bullion and Jewellers Association Limited every day every business day declare करता है रेट, और जो भी रिडेम्पशन डेट होगा उसके पिछले लास्ट थ्री बिजनेस डे का जो भी प्राइस होगा उसका एवरेज निकाल के जो प्राइस आएगी, यदि वो डेट इशू डेट है तो आपको मिलेगी, और यदि वो रिडेम्पशन डेट है तो उसी रेट पे आपको वो बेच सकते हैं आप। सो, यहाँ एक ट्रांसपेरेंसी है, आप सेल करेंगे या बाय करेंगे उसमें, जबकि फिजिकल गोल्ड में ये ट्रांसपेरेंसी का अभाव है। अब देखिए एक और सुविधाएं दी हुई है कि यदि डिस्काउंट ऑन प्राइस जो भी रेट निकल के आएगा, यदि आप वो परचेज पेपर गोल्ड या sovereign SGB sovereign gold bond जो परचेज करेंगे, यदि ऑनलाइन परचेज करके डिजिटल पेमेंट देते हैं आपको रुपीज फिफ्टी पर ग्राम डिस्काउंट मिलेगा। मीन्स यदि आपके रेट डिसाइड हुए पांच हजार रुपए पर टेन ग्राम पर वन ग्राम, तो आपको जो रेट मिलेगा ऑनलाइन पेमेंट करने पे वो मिलेगा चार हजार नौ सौ पचास रुपए, जबकि फिजिकल गोल्ड में ऐसी कोई सुविधाएं नहीं है। सब्सक्रिप्शन ये कहां कहां से खरीद सकते हैं आप? खरीद सकते हैं आप ऑथराइज पोस्ट ऑफिस से, SGB mean scheduled commercial bank से, stock holding corporation of India limited से, clearing corporation of India limited से, स्टॉक एक्सचेंज से। इसका मतलब इन जगह से खरीद सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आपको फिजिकली वहां जाना पड़ेगा। आपके अकाउंट इन सब इंस्टीट्यूशन से यदि हो तो आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं, आपको फिजिकली वहां जाने की कोई जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं nomination facility. Sorry, nomination facility इसमें अवेलेबल है कि खुदा ना खास्ते हमें आपको कुछ हो जाए तो नॉमिनी को ये गोल्ड मिल जाएंगे, ये रेट मिल जाएंगे। एक important aspect that is tax treatment, कि टैक्स का क्या ट्रीटमेंट है इसमें। फॉर एग्जांपल, हमने आठ साल पहले तीन हजार रुपए में पर, परचेज किया था और आज के दिन में छह हजार रुपए का रेट है, तो हमें जो तीन हजार रुपए जो कैपिटल गेन हुआ उसका टैक्स ट्रीटमेंट क्या होगा, इसके बारे में ये कहते हैं कि यदि आपने रिडेम्पशन लिया मैच्योरिटी पर, यदि आपने रिडेम्पशन लिया मैच्योरिटी पर तो कैपिटल गेन टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन यदि आपने Premature रिडम्पशन या ट्रांसफर किया, मतलब बिफोर मैच्योरिटी आपने प्री मैच्योर ले लिया या उसको ट्रांसफर कर दिया, तो in that case capital gain tax applicable होगा। और अब एक एग्जाम्पल लेके बात करें, इस एग्जाम्पल लेने का भी एक कारण है। फाइनेंशियल ईयर सत्रह अठारह में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने SGB का सीरीज टू सोलह दस दो हजार सत्रह को इशू किया था, मतलब इस दिन इशू डेट था और रेट जो था ये दो हजार नौ सौ चौसठ रुपए थे, दो हजार नौ सौ चौसठ रुपए पर ग्राम सोलह दस दो हजार सत्रह को SGB सत्रह अठारह Series II में इशू हुआ था, जिसका प्रीमेच्योर, जैसा कि चर्चा हमने किया था कि पांच साल पूरे होने के बाद उसका नेक्स्ट इंटरेस्ट पेएबल डेट जो होगा उस डेट को ये रिडम्पशन कर सकते हैं और उस हिसाब से सोलह दस दो हजार सत्रह का पांच साल हो जाएगा सोलह दस दो हजार बाईस और उसका next pay interest payable date after six month it would be सोलह चार दो हजार तेईस। मतलब नॉर्मल कोर्स में प्री मैच्योर का डेट होना चाहिए था सोलह चार दो हजार तेईस, लेकिन सोलह चार दो हजार तेईस इस संडे, सो उसका preceding of that day it is पंद्रह चार दो हजार तेईस, मतलब आज के दिन इस सीरीज का रिडम्पशन आज के दिन हो रहा है। रिडम्पशन मतलब Premature रिडम्पशन, और रेट जो लगाया उन्होंने छह हजार तिरसठ रुपए पर ग्राम का लगाया। यहां दो बातें हैं, एक बात है कि दो हजार नौ सौ चौसठ से छह हजार छह सौ तिरसठ रुपए मिले, और ये छह हजार तिरसठ जो रेट निकाला इन्होंने, ये निकाला ग्यारह अप्रैल, बारह अप्रैल, तेरह अप्रैल के डेट में Indian Bullion and Jeweller Association of India Limited ने जो रेट डिक्लेयर किया था, इनका एवरेज निकाला and that average comes to six thousand sixty three rupees. इसी के लिए इसका रिडम्पशन का रेट जो है छह हजार तिरसठ रुपए है। इसमें पूरी ट्रांसपेरेंसी है, कहीं कोई दुविधा नहीं है मन में कि रेट कम लगाया या, या रेट अधिक लगाया। अब यदि इस दूसरे एस्पेक्ट की बात करें कि क्या हमें SOVERIGN GOLD BOND में पिछले रिकॉर्ड यदि आगे भी मेंटेन करता हो तो क्या हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, तो देखें एग्जाम्पल के तौर पे आप SGB 17-18 में दो हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपए में खरीदा हमने और आफ्टर फाइव एंड हाफ ईयर, साढ़े पांच साल के बाद यानी आज के दिन में हमें पैसे मिल रहे हैं छह हजार तिरसठ रुपए। और यदि इसका हम CAGR calculate करेंगे इट कम्स टू 13.9% और 2.5% जो एवरी हाफ ईयर इंटरेस्ट मिला वो इंटरेस्ट का अमाउंट होता है 407 रुपए। और यदि हम टाइम वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर करते हुए ये माने कि 407 रुपए भी आज ही के दिन मिला तो CAGR comes to 15.25%। लेकिन यदि ये 407 रुपए जो है डिफरेंट इंटरवल पे, डिफरेंट इंटरवल पे हमें पहले मिल चुका है और यदि time value of money consider करें तो ये अराउंड 15.5% के आसपास CAGR होगा। अब निर्णय आपको लेना है, कीपिंग इन व्यू यदि यही रिकॉर्ड गोल्ड आगे भी दिखाए तो क्या हम SGB में इन्वेस्ट कर सकते हैं? जनाब बिल्कुल कर सकते हैं। दो हज़ार नौ सौ चौंसठ से 15.25% का आपका CAGR मिला है। ऑफ कोर्स चूंकि आपने Premature redemption लिया है, इसमें कैपिटल गेन जो होगा, कैपिटल गेन का पोर्शन आएगा और वो यदि करेंगे तो it will come around 14%। Post tax return 14% is quite good return when we talk about the investment. Friends, ये मेरा ओपिनियन, निर्णय आपका।